हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का वेलकम है Gurukul Hub यूट्यूब चैनल पर। स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम एक बहुत ही अहम टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं। जी हाँ, वो टॉपिक हो जाता है कि फॉर्म भरते समय आप कुछ ऐसी गलतियाँ कर देते हैं जिनके लिए आपको बाद में पछताना पड़ता है। तो स्टूडेंट, यहाँ पर मैं आपके पूरे इस वीडियो में डाउट्स क्लियर करूँगा कि मान लीजिए अगर ये गलतियाँ आप कर देते हैं फॉर्म में भरते वक्त, तो क्या सिलेक्शन प्रोसेस में आपको कुछ परेशानी आएगी, क्या नौकरी में कोई बाधा आ सकती है या नहीं, इनसे बचने के क्या तरीके हैं, अगर गलती हो गई है तो उसके बाद आप क्या कर सकते हैं ताकि आपके सिलेक्शन में कोई दिक्कत ना हो और नौकरी लेने में भी किसी प्रकार की कोई समस्या ना हो। तो बिल्कुल इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखें, एक एक पॉइंट को यहां पर क्लियर करके चलें। देखिए स्टूडेंट, होता क्या है कि जब भी आप किसी फॉर्म को भरने जाते हैं, मान लीजिए RRB एनटीपीसी का ही आपने फॉर्म फिल किया या फिर ग्रुप डी का आपने फॉर्म फिल किया। देखिए सबसे पहले तो मेरा कहना यह है कि अपनी तरफ से किसी भी तरह की कोई गलती ना ही करें आप, तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर गलती हो जाती है, हालांकि उसका सोल्यूशन मैं यहां पर बता रहा हूं, लेकिन कहीं ना कहीं वो एक टेंशन बन जाती है, तो वो टेंशन ना बनने दें, बहुत ही केयरफुली फॉर्म को पूरी तरह से फिल करें या करवाएं। साइबर कैफे पर जब आप जाते हैं तो हो क्या रहा है कि इतना ज़्यादा कंपटीशन है, कहीं ना कहीं साइबर कैफे वालों की गलती से भी फॉर्म गलत हो जाते हैं और कभी-कभी खुद की एक छोटी सी सिली मिस्टेक से भी ये गलती हो जाती है। तो ऐसे में स्टूडेंट्स घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। ज़्यादातर गलती होती क्या है कि पापा के नाम है, पापा का नाम है, उसके स्पेलिंग में कोई गलती हो जाती है, या पापा का नाम में मान लीजिए कुमार लगा हुआ है तो वहां पर सिंह आ जाएगा, या शर्मा लगा हुआ है तो वर्मा आ जाएगा। इस तरह की समस्या आपको देखने को मिलेंगी। कुछ बच्चे के साथ क्या प्रॉब्लम होती है कि जब फॉर्म फिल करते हैं तो परसेंटेज का ही इशू रहता है कि हाई स्कूल या इंटर में परसेंटेज का एक बहुत बड़ा इशू होता है कि मैंने परसेंटेज सर गलत भर दी, क्या इसका मुझे खामियाजा भुगतना पड़ेगा। तो स्टूडेंट, इससे बचने का एक सबसे बेस्ट तरीका यह है कि मान लीजिए अगर गलती हो ही गई है तो आप क्या कीजिए, आ, सबसे पहले आपको रिटर्न तो क्वालिफाई करना पड़ेगा, क्योंकि तभी आपको आ, आगे की बात बनती है कि आपको आगे बुलाया जाता है नहीं बुलाया जाता। तो समस्या जो बनती है वो तब बनेगी जब आपका रिटर्न क्लियर हो जाएगा। तो रिटर्न क्लियर होने के बाद जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जाते हैं तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से पहले एक एफिडेविट बनवा कर ले जाएं जो कि आपके तहसील से बन जाएगा। उस एफिडेविट में क्लियरली आप ये मेंशन कर सकते हैं कि साइबर कैफे या किसी भी कारणवश आप उसमें लिखवा सकते हैं कि उसकी मिस्टेक की वजह से मेरे पिताजी के नाम की स्पेलिंग या सरनेम में आ, कोई भी मिस्टेक है या फिर मार्क्स में कोई भी मिस्टेक है, उसको आप आ, लिखवा सकते हैं कि ये ये ना होकर इसको ये पढ़ा जाए और सही में ये रहेगी। और उसके साथ जो ओरिजिनल सर्टिफिकेट है वो तो आपके लगते ही हैं। तो ऐसे में जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जाते हैं तो उस वक्त जब आप इस तरह का एफिडेविट वहां पर पेश करेंगे तो आपकी गलती को समझते हुए आ, उसको मान्य करेंगे। ठीक है, तो फिर वहां पर आपको एफिडेविट दिखाने के बाद किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम का सामना करना नहीं पड़ेगा और आपको फाइनली वहां पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पर आपको क्लीन चिट दे दी जाएगी, कोई समस्या वहां पर नहीं आने वाली है। तो ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है, क्योंकि होता क्या है कि जब आप फॉर्म फिल कर देते हैं और मान लीजिए आपको पता चल रहा है कि आपने फॉर्म में ये गलती कर दी, तो पूरा टाइम आप परेशान रहेंगे, ना अच्छे से तैयारी कर पाएंगे, क्योंकि आपको डर ये रहेगा मान लीजिए मैंने तैयारी अच्छे से कर ली और मेरा फाइनली रिटन एग्जाम क्वालिफाई हो भी गया, तो कहीं ना कहीं मैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम में इस मुद्दे पर जाकर ना फंस जाऊं और मेरी करी कराई मेहनत भी खराब हो जाएगी। तो स्टूडेंट बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है, ऐसा हो जाता है। हालांकि कोशिश कीजिए कि गलती ना हो, लेकिन अगर हो भी जाती है तो आपके पास ये एक ऑप्शन है कि आप अपने तहसील से एफिडेविट बनाकर वहां पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पर सबमिट करा सकते हैं। मेरे साथ खुद ये खुद ये गलती हुई थी, साइबर कैफे वाले ने आ, मेरे पिताजी के नाम को आ, जो सरनेम था उसमें गलती कर दी थी, लेकिन मैंने भी सेम यही चीज अपनाई और एफिडेविट बनाकर वहां पर पेश किया, तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में मैं क्लियर हो पाया। ठीक है, तो बिल्कुल आप घबराइए नहीं, किसी भी तरह की आपको कोई और भी प्रॉब्लम आती है तो स्टूडेंट आप मुझसे कमेंट में शेयर कर सकते हैं। ये जो प्रॉब्लम थी, एक बच्चे ने मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज किया, उसी के जवाब में मैंने ये वीडियो बनानी पसंद की, क्योंकि काफ़ी सारे करोड़ों बच्चे हैं, करोड़ों बच्चे यहाँ पर एनटीपीसी के एग्जाम देने वाले हैं, करोड़ों बच्चे यहाँ पर आ, ग्रुप डी के एग्जाम देने वाले हैं, तो ऐसा हो सकता है कि सेम प्रॉब्लम और भी स्टूडेंट्स की हो सकती है। तो बिल्कुल स्टूडेंट घबराने की जरूरत नहीं है, और जो मैंने तरीका बनाया बताया है आपको यहां पर, उस तरीके पर काम करना डेफिनेटली आपको यहां पर कोई दिक्कत नहीं आएगी। किसी की और भी कोई प्रॉब्लम है आप मुझसे शेयर कर सकते हैं, और अगर मुझे लगता है कि वो प्रॉब्लम सभी स्टूडेंट्स के आ, की सेम प्रॉब्लम भी हो सकती है, कॉमन प्रॉब्लम हो सकती है, तो वीडियो के जरिए मैं उसका आंसर भी डेफिनेटली दूंगा। सो स्टूडेंट जुड़े रहिए मेरे साथ, मेरी इस चैनल के साथ, Gurukul Hub परिवार के साथ, और सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ, ऑल ऑप्शन के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आने वाली सभी क्लासेस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करना ना भूलें। तो चलिए स्टूडेंट मिलते हैं कोई और अहम टॉपिक के साथ, मोटिवेशनल वीडियोस के साथ, टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियोस के साथ, या स्ट्रैटेजी की वीडियोस के साथ, या फिर जो मेरी क्लासेस चलती हैं, मैथ्स की क्लासेस चलती हैं हमारे चैनल पर, रीजनिंग की क्लासेस आती हैं और जीके जीएस की क्लासेस आती है, तो जो भी क्लासेस हैं वो अपने टाइम से आपको मिलते रहेंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।